ज़्यादातर हिंदी भाषी राज्यों में एक गाना बजता है और वो गाना इतना ज़्यादा वायरल होता है कि छोटे-छोटे बच्चों से लेकर और बड़े बूढ़े तक सबकी जुबान पर छा जाता है। बशर्ते क्या था कि इस गाने को सब मन में गुनगुनाते थे, अकेले में गुनगुनाते थे, क्योंकि चार लोगों के बीच में गुनगुनाने में उन्हें थोड़ी-सी लज्जा आती थी। गाना क्या था कि हऊ वाला फेल दा ढोड़ी जानी छील दा, थकल बा मिजाज, और बाकी आगे की तमाम सारी लाइनें हैं। ये जो सही लाइन है और जो सही गाना है वो सही व्यक्ति के मुंह से ही अच्छा लगेगा। और जो इस गाने के सही व्यक्ति हैं यानी सिंगर जो हैं वो हमारे साथ बैठे हैं। सोशल मीडिया पर तो इनका नाम bullet raja है और जो भी लोगों ने इनका गाना सुना है वो सब इनको bullet raja के नाम से जानते हैं। असल में इनका नाम क्या है, इनसे बातचीत करेंगे और इनकी पूरी जर्नी के बारे में और तमाम सारे सवाल हैं। और इस गाने को लेकर सबसे बड़ा आरोप है अश्लील है गाना, इस पर सफाई भी इनसे लेंगे। तो आपका बहुत बहुत स्वागत है खबर नवीस में।
जी जी। खबर नवीस में जितने भी मेरे भाई देख रहे हैं, आपके दर्शक देख रहे हैं, दिल से लव you.
जी।
हम चाहेंगे कि ऐसे ही प्यार दुलार देते रहिए और आगे।
अच्छा, एक चीज़ बताइए, आपसे लगभग मेरी मुलाकात हुए आधे घंटे हो गया होगा, इतनी देर में लगा तो नहीं कि आप इतने बड़े रसिया हैं, बड़े शरीफ से बड़े आप शर्माते हैं।
जी जी।
मतलब ऐसी वैसी कोई भी बात अगर हमने ऑफ कैमरा भी की तो आपने मुस्कुरा के टाल दिया। ये गाने की उत्पत्ति कहाँ से हुई, ये पटकथा कहाँ से लिखी गई है ऐसा गाना कि हाँ?
देखिए, एगो भोजपुरी में कहावत कहल बा नु कि रह सादा कि निमहे बाप दादा, उड़ल जाला ओतने कि पहले पीछे देख लिया जाला कि हम का रहनी, आ आगे मिलता तो हम केंगा चले के बा, केंगा रहे के बा।
हाँ। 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 हाँ।
ना तो हमरा अगर पाँच रुपया बावे तो ठेला पर खाता नहीं, आ पचास रुपया हो तो फाइव स्टार होटल में हम जाके ना खाई।
यानी अपनी औकात नहीं भूलना चाहिए लोगों को।
जी, औकात नहीं भूलना चाहिए।
ये नहीं कि हाँ आ, मिल गया थोड़ा सा नाम शोहरत मिल गया तो आप किसी से बात ही ना करें। और वो तो मैंने देखा, और आप भी अगर मिलेंगे तो देखेंगे, ये नहीं कि हाँ इनका जो गाना है वो तो आरोप जो है वो बरकरार रहने वाला है। अच्छा ये बताइए, ये गाना किसने लिखा और कैसे लिखा गया, दिमाग में कैसे आया, थोड़ा सा इस गाने को लेकर, क्योंकि इसी गाने से यूपी, बिहार, झारखंड और भी जो भी हिंदी भाषी राज्य है, जहाँ जहाँ आपका गाना बजता है, सबसे ज़्यादा पहचान इसी गाने ने दिलाई है।
और सबसे पहले मेरे भाई हैं, बड़ भैया हैं, जो भी कहें गार्जियन हैं, जिन्होंने गाना ये लिखा, मेरे निर्मल सर, निर्मल योगेश नाम है।
हम्म। हम्म हम्म। अच्छा। हम्म हम्म।
और मेरा टोटल गाना हमको लगता है कि जीवन में सबसे ज़्यादा गाना मेरा वही लिखे हैं।
अच्छा, ज़्यादातर जो है इक्का दुक्का किसी और ने लिखा है।
जी जी जी। हाँ, मतलब ऐसे तो है, लेकिन मेरे लाइफ का सबसे ज़्यादा गाना लिखने वाले मेरे निर्मल सर, निर्मल सर हैं, मेरे गार्जियन, और उनको गार्जियन मानते हैं।
हाँ। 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 अच्छा, तो उन्होंने लिख के आपको गाना दिया।
जी जी।
कैसे फिर उन्होंने लिखा? तो आपने एक बार बोला नहीं, जैसे आपका स्वभाव है जो मुझे लगा, बड़े शर्माते हैं कि यार ये वाला गाना ऐसे करके। अच्छा, ज़्यादातर आपके जो गाने हैं उसमें लोगों का कहना है, और कहना क्या है ही एक तरह से, कोई भी सुनेगा पहली बार में तो उसे लगेगा डबल मीनिंग वाला है। तो ये थोड़ा बताइए कि हाँ ऐसे गाने आप गाते हैं, इसके बारे में।
ज़्यादातर हम ऑर्केस्ट्रा ही सॉन्ग गाते हैं और मेरा जो भी बचा है ऑर्केस्ट्रा सॉन्ग बजा है और बोल बम का सॉन्ग बजा है।
हम्म। हम्म।
तो ज़्यादातर ऑर्केस्ट्रा गाना गाते हैं, सैड सॉन्ग बहुत कम, सैड सॉन्ग भी गाते हैं, हर तरह का गाना गाते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा प्यार दुलार मिलता है तो ऑर्केस्ट्रा वाले सॉन्ग से मिलता है।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, यानी जिसमें थोड़ा-सा
जो थोड़ा सा रस हो, थोड़ा सा कुछ हो, फील हो, वो वाला फील हो।
हाँ। हाँ, कुल मिला के ये कि लोगों के दिमाग में ना ये जाना चाहिए कि अच्छा उनको कनेक्ट करना चाहिए वहाँ से।
जी।
तो अच्छा ये बताइए कि आपने ये गाना जब गाया और उसके बाद में जब ये मार्केट में आया, क्या अंदाज़ा था आपको कि इस तरीके से लोगों का रिएक्शन मिलेगा?
मुझे तो कुछ अंदाज़ा नहीं था, लेकिन मेरे कवि जी का पूरा फुल हंड्रेड हाँ जी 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 कि ये हिट है।
हाँ। हाँ। उन्हें पता था कि ये हिट होने वाला है। हाँ, और ये बताइए कि इसको गाने को लेकर बहुत सारे लोगों ने तारीफ़ भी की होगी।
और
कुछ सारे ऐसे भी रहे होंगे कि हाँ, जो इस गाने के पक्ष में नहीं रहे होंगे।
देखिए जो जो गाना हिट होता है ना, जिनसे देखा नहीं जाता है, वही लोग अश्लील में ढकेलते हैं।
हुँ।
इसके पहले काहे नहीं कोई गाना के लिए चर्चा हो गया?
हुँ, कुछ हुँ।
आप भी कहीं ना कहीं चर्चा कर रहे हैं उसी वो जो गाना सुने हैं, इससे पहले कोई गाना सुने हैं मेरा?
हुँ। हुँ, नहीं इससे पहले तो चर्चा में इसी गाने से नाम आया।
नहीं सुने, नहीं सुने हैं।
हुँ।
तो बात ये होता है कि जो गाना बज गया वो अश्लील हो गया, जो नहीं बजा
हुँ। हुँ। उसका कोई पूछता ही नहीं, कोई महत्व ही नहीं।
उसका कोई माने नहीं है कि वो गाना में कितना पैसा लगा था, कितना नहीं लगा था।
हाँ।
अब ये गाना कितना पैसा लगा था, कोई नहीं कि खूब कमाए हो।
अच्छा इस गाने की वजह से कुछ कंट्रोवर्सी हुई जिसमें आप भी संलिप्त रहे हों?
देखिए बहुत बहुत तरह की चीज़ें झेलने पड़ी, ब्लॉक स्लॉक कितना लोग भी ब्लॉक किए, लेकिन उस गाना का कुछ फर्क पड़ने वाला नहीं था।
हाँ। आपके करीबी जो हैं, जो जैसे आपके करीबी रिश्तेदार हो सकता है, घरवाले हो सकते हैं, जब आप गाना गाते हैं, ऐसे जो थोड़ा रसिया टाइप का होता है, रसभरा टाइप का होता है, क्या रिएक्शन रहता है उनका?
जी। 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 जी जी। देखिए कोई कोई गाने ऐसे होते हैं ना कि हम अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं,
हाँ। हाँ।
अपने माता पिता या ऐसे नहीं कर सकते हैं दोस्तों में।
हाँ।
और रहा बात की लोग कहते हैं अश्लील अश्लील अश्लील,
क्या मानते हैं ये वाला जो गाना आपका वायरल हुआ है, ये सबके साथ शेयर कर सकते हैं?
जी सबके साथ आप अपने साथ सुन सकते हैं, हम अपने दोस्तों में सुन सकते हैं।
हाँ। हाँ।
सुनने के लिए तो सभी लोग सुनते हैं, लेकिन अपने अपने अलग अंदाज जी है कि नहीं, वो अलग सुन रहे हैं, वो अलग है, लेकिन ऐसा बात नहीं है।
सभी सुनते हैं। अपनी कम्युनिटी में। हुँ, हुँ।
ये पूरा वो
अच्छा आगे जो आगे जो गाना आने वाला है आपका, वो ऐसे ही आएगा इसी तरीके के कि
हाँ गाना सब तरीके के हो।
क्योंकि जैसे एक चीज़ मैंने सुना है कि अ, जितने भी भोजपुरी इंडस्ट्री के सिंगर होते हैं, उनका ये मानना होता है आप बताना करेक्ट करना मुझे कि सही है, गलत है मेरी जो भी जानकारी है, कि एक बार ऐसे गाने गाकर एक बार थोड़ा-सा लोगों के बीच में हम पहुँच जाएँ और इससे पहले खेसारी ने भी किया, पवन ने भी किया और जो भी हैं सबने किया, कोई दूध का धुला नहीं है।
हम्म। हम्म।
1-2 बार ऐसे गानों से ख्याति मिली, लोगों तक पहुँचे, उसके बाद में जब उनकी पब्लिक के बीच में उनकी पैठ बन गई, ऑडियंस बन गई, फिर उन्होंने क्या किया अच्छे-अच्छे गाने लाने शुरू कर दिए। ये होता है, ये स्ट्रैटेजी होती है।
ये होता है, लेकिन फिर भी देखिए बात ये हो जाता है ना
हुँ।
कि सब लोग वही करते हैं जो अगले आदमी को देखते हैं।
हम्म।
हम हैं छोटे चाहे उन लोग को देख के ही चलना है।
हम्म। हम्म। तो मतलब ये म- भोजपुरी इंडस्ट्री की स्ट्रेटजी ही कह सकते हैं कि हाँ यही नीति है, इसी पे काम करना है।
कह, कह नहीं सकते हैं। देखिए सब लोग का ये है, अच्छा अच्छा भी गाना है, ऐसा थोड़े है कि ये नहीं है।
हम्म। नहीं, ऐसे गानों से क्या होता है कि जल्दी पॉपुलर हो जाता है लोग।
पॉपुलर तो वो पब्लिक के ऊपर है ना, उन लोग को क्या अच्छा लग जाएगा, किस चीज का मतलब ज्यादा खुशी है, तो वो तो उन लोग के ऊपर है।
हाँ। हाँ। चलिए ये तो हो गया इस गाने पर। ये बताइए कि शुरुआत कैसे हुई सिंगिंग लाइन का, और दूसरी चीज कि bullet raja नाम आधार कार्ड में भी यही है?
नहीं, आधार कार्ड में नहीं है, लेकिन बचपन से अगर, अ, मैं होश संभाला चाहे कभी भी, बचपन से मेरा यही नाम है।
हाँ।
जब, जब हम ये शायद मेरे नाना जी रखे थे या मामा जी, यही तो, अ, बचपन से मेरा यही नाम है।
कैसे पड़ा ये नाम? अच्छा। हाँ, हाँ, हाँ।
लेकिन जब बैठने लगे या क्लास व्लास में पढ़ने के समय में, उसके अनुसार पापा बोले कि bullet raja एक तो है, लेकिन अ, एक नाम मेरा है कमलेश कुमार यादव।
हाँ। हाँ। <laughs> अच्छा।
कमलेश कुमार यादव नाम है, तो उसमें कमलेश कुमार ही है टाइटल में भी उसमें।
हाँ। हाँ, हाँ।
जी
अच्छा, नाम कमलेश है लेकिन दुनिया जो जानती है वो bullet raja के नाम जानती है।
जी जी।
अच्छा तो बड़ा लगता होगा।
<laughs> और चलिए
अच्छा, आगे का क्या प्लान है, किस तरीके से करने वाले हैं?
आगे का एक बहुत बेजोड़ गर्दनाक दूसरा लुक रहेगा मेरा, बाल इतना इतना रहेगा, ओठ में ओठ लाली, और थोड़ा सा नए टाइप का वीडियो आ रहा है।
हाँ। तो मतलब विग लगाएंगे कि?
<laughs> जी लगाना है, लगाना है।
अच्छा, विग लगाना है।
जी जी, तो आएगा और आसान पूरा विश्वास है कि गर्दा उड़ेगा।
हाँ। अच्छा जी, चलिए देखते हैं। अच्छा ये बताइए, एक चीज जो काफी लोग जानना चाहते होंगे कि जैसे गाना जब वायरल होता है, जैसे आपका ये वाला गाना खूब वायरल हुआ, कितनी कमाई हुई इस गाने से, एक अमूमन कितनी हो जाती है?
कमाई देखिए, कमाई की वो सब ये सब थोड़े बताया जाता है कि कमाई कितना, जो भी हुआ ठीक है,
एक अंदाजा। हाँ, हाँ।
दाना पानी चल जाता है।
हाँ। <laughs> मतलब सही नहीं बताएंगे।
नहीं नहीं, दाना पानी चल जाता है, कपड़ा लता खरीद लेता है। हम बोलेंगे नहीं, हम मेरे पास कोई औकात नहीं है कि हम अपने से कुछ खरीद लें।
हाँ। नहीं, जैसे चलिए आपका नहीं किसी का भी, जैसे जब कोई गाना हिट होता है तो उसकी वजह से एक तो जो मुझे पता है प्रोग्राम अच्छे मिलने लग जाते हैं, लोगों का अ, ढेर सारा प्यार मिलने लग जाता है, आप पब्लिक के बीच में जाते हैं, पहचान अच्छी मिल जाती। लेकिन पार्टिकुलर उस गाने की अगर पहचान को साइड में रख दिया जाए तो कमाई कितनी होती है, कुछ होता है या नहीं होता?
<laughs> उसका कोई लिमिट नहीं है कितना हो जाएगा, कितना का है, वो चलने के अनुसार है कितना चलेगा और कित, किस पे क्या है।
हाँ। हाँ। बाकी लॉन्ग टाइम के लिए तो देखा जाए बहुत बेनिफिट देके जाता है।
और आपसे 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 आप भी यूट्यूब चैनल चला रहे हैं तो आपको भी पता होगा कि कितना क्या होता है।
नहीं, हमें तो अंदाजा है ही, लेकिन दर्शकों के लिए तो जरूरी है।
<laughs> जी।
अच्छा, गाड़ी वाड़ी कौन कौन सी रखे हैं अभी आप? घर वर लिए अभी पटना में कि सोच रहे हैं लेने के लिए?
मेरे पट,
ये स्टूडियो जहां हम बैठे हैं, एक बार जरा मैं बोलूंगा स्टूडियो दिखा दीजिए, हम स्टूडियो में ही बैठे हैं और यहीं पर वो गाना रिकॉर्ड हो, ज्यादातर गाने यहीं पर रिकॉर्ड होते हैं।
जी।
तो ये सब कैसे शुरू किया और ये अभी घर वर लेने का सोच रहे हैं नहीं, क्योंकि अब तो धीरे धीरे
अच्छा, जब फिर फिर मुलाकात होगी तो हमको लगता है कि वहीं मुलाकात होगी।
कदम से कदम। अच्छा, नई जगह।
जी।
चलिए भगवान करे जल्दी से जल्दी आप ले लें, नई जगह हम आए और जल्दी से मुलाकात हो। गाड़ी वाड़ी अभी कौन सी?
गाड़ी तो बहुत पहले से हम रखे हैं, नाइन्थ क्लास में पढ़ रहे थे ना, अभी इस फील्ड में नहीं थे, तो उस समय हम रखे थे एक्स प्रो गाड़ी।
हम्म। अच्छा। हाँ। हम्म।
उसके बाद उसको बेच के सेकेंड हैंड बुलेट लिए।
हम्म। अच्छा, bullet raja बुलेट पे ही चलते हैं, क्या बात।
जी, सेकेंड हैंड बुलेट लिए टेंथ क्लास में।
हाँ।
तो हम सोचे कि नहीं थोड़ा सा ये है पुराना है, तो जाके रॉयल एनफील्ड नया जाके लिए बुलेट, फिर बुलेटे लिए जाके एजेंसी से।
हम्म। अच्छा ये बताओ कि जैसे अब तो हिट हो गए हैं, तो बाबूजी अभी रिसियात उसियात हैं, गाड़ी वाड़ी देते नहीं? क्योंकि अ, हमारे यूपी बिहार में होता क्या है कि अगर सरकारी नौकरी मिल गई है तब तो घर वाले खुश हैं, नहीं तो कुछ और कर रहे हैं। कुछ लोगों का नहीं कह सकते हैं, कुछ गार्जियंस का, नहीं तो बड़े नाराज से रहते हैं। अभी भी डांट वाट पड़ती है नहीं?
नहीं, ऐसा ऐसा बात नहीं है, डांट उट नहीं पड़ती, क्योंकि हम ज़्यादातर अपने काम पे फोकस र- अ, करते हैं और घर हम ज, जाते हैं ना तो एक से दो दिन के लिए, दो से तीन दिन के लिए, तो उतने में अगर पापा खिसिया अ, मतलब गुस्से भी होंगे तो कहेंगे नहीं दो से तीन दिन के लिए आया है तो थोड़ा सा बढ़िया, थोड़ा सा बढ़िया से गाय भैंस है, थोड़ा सा दूध दूध खाए बैठे और सब ठीक है।
हाँ। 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 हाँ, छोड़ो। हाँ। हाँ। घर में किससे ज्यादा बनती है?
मम्मी से, पापा से, सब मन बहुत अच्छे, ज़्यादा मम्मी मम्मी से बनती है।
मम्मी से ज्यादा बनती है। नहीं, ज्यादा जिससे हर बात शेयर कर देते। अच्छा, मम्मी से ज्यादा बनती है।
<laughs> जी।
अ, अच्छा ये बताइए, रिश्तेदारी में कोई ऐसा है कि मतलब जिससे बहुत अच्छी बॉन्ड हो, आप नाम लेना चाहें, बताना चाहें, जिसने साथ दिया हो? क्योंकि रिश्तेदारी का एक बड़ा सोशल मीडिया पर मीम वायरल होता रहता है, आप भी देखते होंगे कि बड़े मजे लेते हैं रिश्तेदार जो होते हैं, रिश्तेदारों से दूरी बना के रखो।
मजे लेने वाले के लिए ये कहना चाहता हूँ कि और मजा लीजिए।
हाँ। अच्छा।
हाँ,
तो उस मजे में आपको मजा आएगा?
बहुत मजा आएगा।
हाँ।
कहीं ना कहीं मुझे मतलब कुछ बातों से तो वो किए कि ये नहीं कर सकता है,
हम्म।
हम बोले कि नहीं हम ये करेंगे, आपके कहने से नहीं। अगर वो लोग अगर मेरे जो भी है, एक होता है कि गांव जवार में होता है ना, तो अ, फलाना के बेटा हई करत हवे, हऊ करत हवे, नाश कर दी, तो हई कर दी,
हम्म। जिद पर अड़े रहते हैं, काम करके दिखाते हैं, आप मजे लेना है लेते रहो।
हाँ नाश नाश कर दी, नाश कर दी भाई।
हम्म।
दिल से भी वही हमारे के ए, बनावत रहलो थी, हम अपन काम करत रहब, बाकी माता रानी के आशीर्वाद है।
अच्छा, पटना वटना में तो घूमने जाते होंगे जब नहीं है तो?
देखिए हम लोग तो घूमने में मतलब पटना हो गया, आरा हो गया, बलिया हो गया, अ, बहुत जगह शूटिंग करने तो, तो हम लोग तो घूमे, हम लोग का वो नहीं है कि
हम्म। सबसे ज्यादा जगह कौन सी पसंद है यूपी में कोई या बिहार में या कहीं भी किसी और?
हमको सबसे ज़्यादा पटना।
पटना ही पसंद है।
जी।
हाँ, मुंबई जाने के बारे में क्या ख्याल है?
मुंबई फ़ोन आ रहा है, जो यूट्यूब चलाते हैं ना, उम, तो बोले "ब- बाबू आओ कभी घूमने, तो थोड़ा सा मुझे भी कर रहा है, लेकिन काम के सिलसिला इतना बढ़ गया ना कि जा नहीं पा रहे, लेकिन जाएंगे।
हाँ। हाँ। हाँ, नवरात्रि आ रही है, उसमें गाने वाने आ रहे हैं?
बहुत बेजोड़ गाने आ रहे हैं और ऐसा ना पूरा विश्वास है कि अच्छा लगेगा।
हाँ। चलिए, बातचीत के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और एक चीज़, अगर आप यहाँ से चाहें तो वीडियो स्किप कर सकते हैं, जिन लोगों को इस गाने से ऐतराज़ है, और जो लोग इस गाने में इंटरेस्ट रखते हैं वो सुन सकते हैं।
जी।
अब मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप ज़रा एक बार ये गाना गुनगुना दीजिए।
<laughs> कि घर में छिपकली जैसे चिपके दीवार से, वही ना चिपक जा तू अपना भतार से, ढेर दिन पनई हर से अइलू हकार से, और रात भर मजा आज लेवे द तू प्यार से। वहां से लड़की का लाइन है कि आज भर ढील द ढूंढी जनी छील द, थाकल बा मियाज जनी हौ वाला फील द।
<laughs> बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। रियल जिंदगी में भी ऐसे हैं।
<laughs>
<laughs> मतलब हाँ, हर फन मौला अल्लाह।
मस्त रहते हैं, व्यस्त रहते हैं एकदम।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत के लिए। तो आपको वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताइए। अगर आपकी कोई सवाल है तो आप कमेंट में नीचे छोड़ सकते हैं, और जल्द ही नया स्टूडियो देखने को मिलेगा। जैसे ही नया स्टूडियो आएगा सारे सवाल आपके लेकर हम पहुंच जाएंगे इनके पास।
जी जी।
तो दीजिए हमें इजाज़त, मिलते हैं किसी और नए एपिसोड में।